नमस्कार दोस्तों, padhai 4 yuva channel में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, lockdown फाइव को लेके नई गाइडलाइन जारी कर दी गई है। Lockdown फाइव को तीन फेजेज में बांटा गया है, अनलॉक phase 1, phase टू और फेज थ्री। तो आइए डिटेल में हम चेक कर लेते हैं किन किन चीज़ों को खोला गया है दोस्तों और किन किन चीज़ों को अभी बंद किया गया है, ताकि हमें कोई दिक्कत ना हो बाद में। तीन चरणों में lockdown में दी जाएगी छूट। तीन फेजेज में बांटा गया है दोस्तों lockdown फाइव को। अब नंबर एक पे जो बात है, किन किन चीज़ों को खोला गया है। आठ जून से जितने भी होटल हैं, धार्मिक स्थान जैसे मंदिर, मस्जिद, चर्च, गुरुद्वारे, शॉपिंग मॉल, सैलून इत्यादि को कुछ शर्तों के साथ खोला गया है दोस्तों आठ जून से। ध्यान रखना है सभी ने। एक राज्य से दूसरे राज्य में जाने के लिए आवाजाही को पूरी तरह से खोल दिया गया है, यानी कि एक स्टेट से दूसरी स्टेट में अगर आपने जाना है दोस्तों, इंटर स्टेट का मामला है, तो आप आराम से आ जा सकते हैं। लेकिन आपने मास्क तो दोस्तों पहनना ज़रूरी है। मास्क आप ज़रूर पहन के जाइए, चाहे आप ट्रेन में यात्रा करें, बस में, या फिर किसी भी चीज़ से आप ट्रैवल करें, मास्क ज़रूरी है दोस्तों, मास्क आप ज़रूर पहनें। इसके बाद है आठ जून से सिर्फ कंटेनमेंट जोन में ही lockdown रहेगा। जहाँ पे वायरस की ज़्यादा प्रॉब्लम है दोस्तों, कंटेनमेंट जो जोन है वहीं पे ही जो है lockdown रहेगा, बाकी lockdown में छूट दी गई है। और मेन जो पॉइंट्स है दोस्तों, काफ़ी कैंडिडेट्स के कमेंट्स आ रहे हैं हमारे पास, लगातार मेल के द्वारा भी पूछते हैं कैंडिडेट्स। स्कूलों, कॉलेजों और यूनिवर्सिटी इत्यादि को जुलाई में खोला जाएगा, अभी नहीं खुलेंगे दोस्तों। स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी, आईटीआई वगैरह जितने भी शिक्षण संस्थान हैं या जो भी कोचिंग सेंटर हैं दोस्तों, एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स हैं, वो बंद रहेंगे, अभी नहीं खुलेंगे, उनको जुलाई में खोला जाएगा। हालांकि सरकार के, राज्य सरकारों के ऊपर भी जो है ये फैसला छोड़ दिया गया है दोस्तों, लेकिन उनके जुलाई में ही खुलने के चांसेस हैं, आपने इस चीज़ का भी ध्यान रखना है। विद अब किन किन चीज़ों को बंद किया गया है दोस्तों, जिन पे पूरी तरह से रोक है। विदेश यात्रा, सिनेमा हॉल, मेट्रो सेवा, जिम और जितने भी एंटरटेनमेंट पार्क हैं, स्विमिंग पूल इत्यादि हैं, वो बंद रहेंगे। ध्यान रखना है दोस्तों आपने। विदेश यात्रा पर पूरी तरह से बैन है, सिनेमा हॉल बंद रहेंगे, मेट्रो सेवा अभी नहीं खुलेगी। हालांकि सुनने में आ रहा था कि मेट्रो सेवा जो है खुलेगी, लेकिन मेट्रो रेल सेवा अभी नहीं खुलेगी। जिम इत्यादि हैं, जब जो भी एंटरटेनमेंट पार्क हैं, स्विमिंग पूल इत्यादि हैं, वो सब बंद रहेंगे। उसके बाद है पूरे देश में जितनी भी राजनीतिक पार्टियां हैं दोस्तों, उनको रैलियों पर पूरी तरह से रोक लगा दी गई है, ताकि भीड़ की गैदरिंग ना हो, तो उनको नहीं खोला गया है, उन पे रोक है। कर्फ्यू का टाइम जो है दोस्तों, कर्फ्यू का टाइम रात के नौ बजे से लेकर सुबह के पाँच बजे तक कर्फ्यू का टाइम है, रात के नौ बजे से लेकर सुबह पाँच बजे तक। तो ये जो गाइडलाइन है दोस्तों, वो सरकार के द्वारा अभी अभी जस्ट जारी की गई है। तो दोस्तों मैं इस वीडियो के माध्यम से सभी से अपील करूंगा कि इसमें प्रशासन का सहयोग करें दोस्तों, गाइडलाइन को पूरी तरह से आप फॉलो करें, ताकि बाद में किसी भी प्रकार की दिक्कत किसी को भी ना आए। इस वीडियो को दोस्तों आप शेयर करें प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा, और आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।